सेहर कोदवाली विजनोर के चक्कर रोड इस्तेद आरे नगर कलोनी का रहने वाला यूवक मनोज बर्मा दो दीन से लापता है परिजनों के तलास करने पर मध्य गंगा वेराच पे उसका स्कूटर खड़ा मिला मनोज बर्मा संका कारे करता भी है परिजनों के तहरेर के अनुसार यह किसी व्यक्ति को लकड़ी का समान दिलाने गया था पीडित परिजन मनोज को जल परामट करने के मांग करते हुए एस्पी से मुलाकात रहा है अज इस्पी ओफिस हाई है क्या मामदा है हमारा तीन दिन होगा परिसान होता हूँ बुद्वार के दिन से 12 से पौने बारवजी के आस पास से बच्चों के पापा कोई पता नहीं अनुसरमा और वे गया वे आस पास घर भी गयते एक शोटे मोटे से जैम में से बीकला है क्वेशी हमारा काम यहाशा लगणी का गंना-ाक हड़ता ही उनके पास अक वे उनने उन्हें रूर पर गया लेकिन यह नी बताया किनगा यहीं जाऊँगा यहां उन्तीर देखने में नहीं कॉंच HAM vision फोन पन बना रहा है प्रणाइब पता नहीं चाहिए पिर हमने इंतिजार देखते रहे हो सकता है वे अटिक हो इंतिजार देखने में हमें साड़े थीन बच गया से पिर हमने जो हमारे लेवर काम करती है साइड चल किया है तो आपकारा कुछ पता नहीं चल तो एक उनके बचों के चाचा है उन थोड़ी जानकारी मिली है उन्हें ने वोलाए कि मेरी बात हुथी और इस पूट यूंकी बैराज पराणी पर घड़ी है उसके आरुपे यूं बोलते हैं कि मैं कुछ गलत लोगों के साथ हूं जो मतलब किसी लगडी के काम की चिंशने में लेकर गया नहीं लेकर गया उस के वास से उनका कोई पता नहीं है और पूलिस का हमें कोई साथ नहीं है आपने थाने में तह्रीर दे लिए हम तभी जब दोस्तों के सब इखटे हो गया हम रात में गया वोल दिया सुगो को आना दस बजे आना दस बजे गया कोई नहीं है बस फोन की रिपॉंट जो होती ह मनोज बर्मा नाम का संग कारिया करता ला पता है पिछले तीन दिनों से क्या पूरा मामला है यह मनोज बर्मा नाम की विच्टी गुम्षुदा हुए है जित्वर गुम्षुद की दर्ज कर ली गई है उनका वाहन बैराज रूट के आसपास कहीं मिला था जिसके आधार पर प्रक्रण की गंभिरता को दिश्ट के तरक्ति वी टीमें गठित कर दी गई है और मैं स्व